तुम्हारे घर का पता नहीं है तो पूछने में जिजक रही है तुम्हारे घर का पता नहीं है तो पूछने में जिजक रही है वो एक कमजोर दिल की लड़की साड़क पे तनहा भटक लगी है आरे घर का पता नहीं है तो पूछने में जिजग रही है है आज नभी शेहर सब पराएं है आज नभी शेहर सब पराएं खबर नहीं कुछ की धाई को जाएं कादम थकन से लाराज रहे है और आग दिल में भड़क रहे है आरे घर का पता नहीं है तो पुछने में जिजग रही है ना कोई ख़त उसके नाम भेजा ना कोई ख़त उसके नाम भेजा ना कुछ जुबानी पायाम भेजा तुम्हारी चाहत अब उसकी आँखों तुम्हारी चाहत अब उसकी आँखों से आँसु बन के टपक रहे है आरे घर का पता नहीं है तो पुछने में जिजग रही है खुला दिया आफियत न पूछी खुला दिया आफियत न पूछी कभी कोई खैरियत न पूछी तुम अपने खुशियों तुम अपने खुशियों में खु रही हूँ यहां मौपत सी सक्याई है आरे घर का पता नहीं है तो पुछने में जिजग रही है वो एक सहमी हुई हसीना वो एक सहमी हुई हसीना वो एक सहमी हुई हसीना तमाम चहरे पे है पसीना जो उसके दिल की जो उसके दिल की है बेकरारी वो उसके रुख से धलती रही है तो पूछने में जिज़ती रही है जा बाद, बहुत अदाब, आएए एक मतला पेश करता हूँ घर से बन सवर कर वो जब कभी निकलते हैं, घर से बन सवर कर वो जब कभी निकलते हैं, घर से बन सवर कर वो जब कभी निकलते हैं, उनसे रोशनी लेकर सो चराग जलते हैं हिंसे रोशनी लेकर सौजराग जलते हैं मंदिरों के रखवाले, मस्जिदों के रखवाले मैं तदे के रखवाले, मस्जिदों के रखवाले मैं तदे के रसते पर साथ साथ चलते हैं मैं तदे के रसते पर एक मसला पेश करता हूँ, सुनेगा नींद अब नहीं आती, रात यूँ गुदरती है मैं उधर तड़ पूता हूँ, वो उधर तड़ पूती है वो उधर तड़ पूती है ये शेर मैं इस पेशली आप सभी की जानेब से नेहा साहिबा की नजर करता हूँ पेश करता हूँ पूछ मत जवानों के, दिल पे क्या गुजरती है ओड़नी तेरे सर से, जब कभी सरकती है और शेर पेश करता हूँ ये शेर मैं मोहनी ठीक नजर करता हूँ चांद और सितारों में खूब है चमक लेकिन चांद और सितारों में खूब है चमक लेकिन क्या ये आप की बिन्दिया इन से कम चमकती है क्या ये आप की बिन्दिया इन से कम चमकती और ये शेर खास दोर से मैं चाहता हूँ कि यहां सवावा टीवी पर पड़ा जाए और वहां जहां जिसकी लिए नजर में पढ़ रहा हूँ अपने खाबों की रानी के नाम आप शेर पेश करता हूँ इस तरह वो आती है रोज मेरे खाबों में इस तरह वो आती है रोज मेरे खाबों में आसुमान से जैसे एक परी उतर जाए और एक शेख जिसके लिए मैंने खजल कही तमात परमाएं आप उसे मिले हमको यह हुआ है अबु एह साथ शाख बासमर हो तो खुद बखुद लचकती है और एक शेख फुनिगा जी मुझको ऐसा लगता है हो गया हु कुछ में भी धोस्तों को अब मेरी शाख्सियत खटकती है और यह मक्ते का शेख उससे पहले यह चार मिसरे मैंने कभी कहे थे के मुहपत का घना बादल बना देता तो अच्छा था मुझे उस आंख का काजल बना देता तो अच्छा था उसे पाने की खाइश अब मुझे जीने नहीं देती खुदाया तू मुझे बागल बना देता तो अच्छा था सामने बिठा कर मैं उसको शेर कहता हूं सामने बिठा कर मैं उसको शेर कहता हूं इसलिए मेरी हाश्म हर घजल चमकती है इसलिए मेरी हाश्म वह शुक्रिया एक टाजा मसला पेश करता हूं सुनेगा होटों पे जिकर गयर कलाती हो किस लिए होटों पे जिकर गयर कलाती हो किस लिए दानिस्ता मेरे जी को जलाती हो किस लिए दानिस्ता मतलब जान पूच कर डेलिबरेटली दानिस्ता मेरे जी को जलाती हो किस लिए और शेर पेश करता हूँ, खास दोर से दुआई चाहता हूँ हस हस के मेरे दर्द मुहबत की दासता हस हस के मेरे दर्द मुहबस की दासता अपनी सहेलियों को सुनाती हो किस लिए कह दो तो पेश कर दो तुम्हें अपना खूने दिल कह दो तो पेश कर दो तुम्हें अपना खूने दिल मेहंदी हादेलियों पे रचाती हो किस लिए मेहंदी हादेलियों पे रचाती हो किस और शेस ने बदनाम हो ना जाए कही हुसन का वकार अपना दुपट जट से ओडाती हो किस लिए अपना दुपट जट से ओडाती हो कि जैसा कि मैंने आपको बताया कस्दन यानि जान भूज कर मतलब मेरा जाया हुआ आपने धीरे सुना कस्दन यानि जान भूज कर मैं शेर पेश करता हूँ सुने बतो ने खास कसदन ये बात मुझे से छुपाती हो किस और हादरीन एक शेर पेश करना चाहता हूँ मैं तुम से पूछता हूँ जम अन्जाम व इश्क का शम में जला जला के बुझाती हो किस लिए हाशम के प्यार पर जो तुम्हें एक तुम्हें है इस दरजा खौफ दुनिया से खाती हो किस लिए इस दरजा खौफ दुनिया से खाती हो किस लिए वाव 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 वाव